नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि केंद्रीय कर्मचारी के फिटमेंट फैक्टर को मिली हरी झंडी। तो जानिए कितनी किस कर्मचारी की बढ़ेगी सैलरी। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार केंद्रीय कर्मचारियों के फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी करने की घोषणा जल्द कर सकती है। नरेंद्र मोदी सरकार आने वाले दिनों में केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए कुछ और अच्छी खबर ला सकती है। केंद्र सरकार के कर्मचारी संघ लंबे समय से न्यूनतम वेतन अठारह हजार रुपये से बढ़ाकर छब्बीस हजार रुपये करने और फिटमेंट फैक्टर को दो दशमलव पाँच सात गुना से बढ़ाकर तीन दशमलव छह आठ गुना करने की मांग कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक केंद्रीय कर्मचारी का फिटमेंट फैक्टर जल्द ही तय किया जा सकता है। इसका मतलब है कि सरकारी कर्मचारी के बेसिक वेतन में बड़ी घोषणा हो सकती है। ऐसा माना जा रहा है कि चुनाव से पहले इस पर सरकार बड़ी घोषणा कर सकती है। केंद्र सरकार फिटमेंट फैक्टर को बढ़ाती है तो केंद्रीय कर्मचारी के वेतन अपने आप बढ़ जाएगा। फिटमेंट फैक्टर केंद्र सरकार के सभी कर्मचारियों के बेसिक वेतन तय करता है और फिटमेंट फैक्टर को आखिरी बार 2016 में बढ़ाया गया था। दोस्तों, इससे कर्मचारी का न्यूनतम बेसिक वेतन छह हजार रुपये से बढ़कर अठारह हजार रुपये हो गया था। फिटमेंट फैक्टर में संभावित बढ़ोतरी से न्यूनतम बेसिक वेतन छब्बीस हजार रुपये हो सकता है। अभी न्यूनतम बेसिक वेतन अठारह हजार रुपये है जो बढ़कर छब्बीस हजार रुपये हो जाएगा, यानी सरकारी कर्मचारी के बेसिक वेतन में आठ हजार रुपये की बढ़ोतरी होगी। अगर बेसिक पे अठारह हजार रुपये से बढ़कर छब्बीस हजार रुपये होता है तो महंगाई भत्ता भी बढ़ जाएगा और महंगाई भत्ता बेसिक वेतन के इकतीस प्रतिशत के बराबर है और डीए का कैलकुलेशन डीए की दर को बेसिक पे से गुणा करके निकाला जाता है, यानी बेसिक वेतन बढ़ने से अपने आप महंगाई भत्ता भी बढ़ेगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।